अपका स्वागत है देखे फ्रेंड्स आज मैं आपके लिए बहुत ही प्यारा सा इजी सा डिजाइन लेके आई हूँ यह बनाने में बहुत ही इजी है दो रो का ही यह डिजाइन है सिदी और उल्टी रो में यह बनके कम्प्लीट हो जाता है और देखे आप इसको किसी भी प प्रोजेक्ट में आप इसको डालोगे तो यह बहुत ही अच्छा देखे ऐसे जिग जिग का इस पर यह डिजाइन आता है और बहुत ही यह अच्छा लगता है और वाइट पे तो देखे इसकी ग्रेस ही कुछ अलग है तो फ्रेंड्स मैं आपके साथ शेयर करूंगी कि मैं मैंने इसको कैसे बनाया है उससे पहले आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज मेरा चैनल की तरफ किजिए इस तरह से लुक है, right side से इसकी इस तरह से लुक है, तो friends इसमें हमें five के multiple में फंदे डालने होते हैं, five के multiple में फंदे डाल के आपे उसमें दो फंदे आपे पलस कर लेजिए, तो ये हमारा design से इसे set हो जाएगा, तो देखिए, पहला फंदा हैस्टीज है, हम इसको धरेंगे, यह फर्स्ट रो से इसका डिजाइन स्टार्ट हो जाता, बोर्डर के उपर आप इसको स्टार्ट कर देजिए, दो हमारे हो गए सी दे, फिर हम धागा आपने तरफ करेंगे, यह फंदा हम स्लिप करेंगे, और दो फंदे हम बनाएंगे, जो फंदा हमने स्लिप किया था, उसको हम इसके उपर से उतार देंगे, फिर यह दो फंदे हमारे गएप के, तो हम सीधे बनाएंगे, धागा आपने तरफ करेंगे, एक फंदा स्लिप करेंगे, दो फंदे हम सीधे बनाएंगे, और स्लिप की आवा फंदा इसके उपर से दोनों के उपर से उतार देंगे फर्स्ट रोको आपने जितने भी आपके फंदे हों आपको ऐसे ही रिपीट करते जाना है दो हमसी धे बनाएंगे दागा अपनी तरफ करेंगे एक फंदा हम सिलिप करेंगे और दो हमसी धे बना देंगे और सिलिप किया वह फंदा दोनों के उपर से उतार देंगे जान से देखिए दो सिदे बनाएंगे यह हमारे गैप के हैं दो सिदे धागा अपनी तरफ किया एक फंदा सिलिप किया दो फंदे हमने बनाए जो फंदा हम सिलिप करेंगे वह हमारा कम नहीं होगा क्योंकि हमने पहले ही एक फंदा बढ़ा लिया है देखिए दो फंदे हमार गैप के फिर आगे दागा करेंगे एक सिलिप करेंगे, और दो फंदे हम बनाएंगे, सिलिप किया हुआ फंदा इसके ऊपर उतार देंगे और एंड के हमारे दो सीधे ही आने चाहिए, जैसे हमने स्टार्टिंग में किये थे तो देखिए बिजाइन की फर्ष्ट रूबन के हमारी कम्प्लीट हो गई जितने भी आपके फंदे हो आप ऐसे ही बना लीजिए अब रॉंग साइड में हमें क्या करना ध्यान से देखिए यह दो जो हमारे सी देथे वो हम उल्टे बनाएंगे और देख देखिए यह जो तीन है इसमें थोड़ा सा इनको एक दोर बनाओगे तो यह थोड़ा से लूज हो जाएंगे अब यह थोड़ा से ताइट है तो देखिए इनमें ऐसे निडल डालके तीनों में तीनों में हमार यह पहले तो हम तिन्नों का ऐसे एक बना देंगे इसको निकाल लेंगे नहीं देखिए इसके उपर से ऐसे दागा गुमाएंगे और यह जो दो हैं इन मेसे निडल डालेंगे और अब बनातेंगे और अब इनको निकाल देंगे ये दो गैन के हैं इनको हम उल्टे ही बनाएंगे देखे, ये जो तीन है, तीनों में निडल डाली, देखे ध्यान से, तीनों का एक बनाया, निकालना नहीं है, मैं एक धागय से बढ़ा लिया, और ये दो में से, तीसरे को छोड़ देना है, दो में से निडल डालके, और इसको हमें बना लेना है, और इसको निकाल देना है, फिर तिनों में निडल डाली इसको हमने बना दिया उपर से दागा घुमाया और दो में से निकालके इसको हमें से बना देंगे हमारे तीन के तीन हो जाएंगे और इनको हम निकाल देंगे फिर तो गैप के हमारे उंटे फिर यागे तीन है फिर इनको हमने ऐसे ही बनाना है यह अभी हमने डिजाइन स्टार्ट किया है फिर्स्ट रो है इसलिए थोड़े से टाइट है जब थोड़ा सा और उपर बनाओगे तो थोड़ा सा यह लूज असाने से निकल जाएगे इनमे पाइक किया धागा उपर से लपेटा और इसमें से निकाल दिया देखिए हमारे तीन के तीन मन गई अब हम इसको निकाल देंगे कि दो फिर यह हैंड का हमारा पचा हुआ है देखिए ध्यान से तीन का एक किया धागा लपेटा और दो मेसे निडल डालके इसको बना दिया starting के दो हम उन्टे ही बना लेगे दिखे फ्रेंट्स दो को रो का ही डिजाइन है यह एक बार मापको बना की दिखाऊंगी इस दिखे हमारा बनना स्टार्ट हो गया पहला एस्टेज उतारा है यह हमने बना लिया धगा अपनी तरफ किया इसको हमने उतार लिया और यह दो हम बना लेंगे और स्लिप किये हुए को इसके उपर से उतार देंगे यह दो हमारे गैप के हैं फिर इस फर्स्ट वाले को स्लिप किया इस और धागा अपने तरफ करेंगे इसको स्लिप किया यह दो हम बना देंगे स्लिप की हुए को इसके उपर से उतार देंगे जो दो गैप के हैं हमारे बीच में इनको हम बना लेंगे दागा अपने तरफ करेंगे एक फंदा हम स्लिप करेंगे दो को हम बना देंगे स्लिप की वे फंदे को इसके उपर से उतार देंगे यह देखिए यह हमारा डेजाइन डलने लग गया दो फंदे फिर हम यह गैप के सीधे बनाएंगे धागा अपने तरफ करेंगे यह फंदा स्लिप करेंगे यह दो हम सीधे बनाएंगे स्लिप की वे फंदे को इसके उपर से ऐसे उतार देंगे फिर यह दो गैप के बनाएंगे यह दो रोल का ही डिजाइन है सीधी और रूल्टी रो में बनके कम्प्लीट हो जाता है बहुती एजी पैटन है यह देखे दो बनाएंगे स्लिप की वे को इसके उपर से उतार देंगे लास्ट के दो सीधे बना देंगे यह देखे अब एक बार और रोंग साइड से देखे द्यान से देखे तीन का एक किया इसके उपर से लपेटा और दो का तिनों में इसने निकालना दुबारा और इसको ऐसे निकालते हैं दो बनाए गया आपके सी दूल्टे फिर इस तीनों में ऐसे निटल डालें इसको थोड़ा से आप लूज कर लिए चीएगा तीन का एक किया धागा उपर से गुमाया दो बन गए इस दो में से निकाल के वापस हमारे तीन हो गए देखे यह दो गैपके उल्टे बनाए इनको थोड़ा सा ऐसे आप गुमाया और दो का एक कर दिया गैपके उल्टे बनाए ध्यान से देखे फ्रेंड्स तीनो में निडल डालके पहले हमने तीनो को बनाना है फिर हमें धागला पीटना है और इसको छोड़ देना है और इन में से निडल डालके इसको ऐसे बना लेना है फिर ऐसे निकालना है सीधी और उल्टी रोमे बन कम्प्लीट हो जाता है यह डिजाइन और थोड़ी सी मोटी उन में आप बनाओगे तो और भी यह अच्छा बनेगा मेरे पास पतली उन थी इसमें मैंने आपको डाल के दिखाया है यह देखिए और लास्ट के भी हम यह दो ऐसे ही उतार देगे य आप इन ही दो को आप रिपीट करते जाओगे रोको तो यह आपका प्यारा सा डिजाइन देखिए उपर उपर ऐसे बनता चला जाएगा और साइड का आप ऐसे ही यह एसडिज वाला ऐसे उतारोगे तो देखिए बहुती फिनिशिंग से यह साइड से यह किनारी सी बंती चली जाती है इसको सिलाई करने में बहुती आसानी रहती है दुनों तरफ से देखिए और देखे फ्रेंड्स यह आप ऐसे बनाओगे तो यह प्यारासा डिजाइन आपका बुनके यह कंप्लीट हो जाएगा तो फ्रेंड्स आप एक पर इसको जुरूर ट्राई करना और अग फ्रेंड्स मिलते हैं अगली वीडियो में नए डिजाइन के साथ है थैंक यू